सो गाइस Video Editing के Part-4 में आज हम देखने वाले हैं कि किस तरह से हम GIF image बना सकते हैं बिल्कुल क्लियर 1080 इंटू 1080p के रेशियो में और बहुत ही कम साइज बिलो 5 MB में, जिसे हम किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर सकते हैं इंक्लूडिंग YouTube Community Tab. सो दोस्तों, अगर आपको जानना है ये सब बिल्कुल अच्छे से तो वीडियो को विदाउट स्किप किए आप जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप स्किप करते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग और आप देख रहे हैं Anu tech YouTube channel. So let's begin with the video.
So दोस्तों, यही GIF image हमें बनाना है, जिसमें आप देख रहे हैं कि मेरा जो फ़ोटो है वो एक एनिमेशन के साथ आ रहा है फिर चला जा रहा है। और यहाँ पे, अ, Filmora का जो आइकन है इस पे भी एक एनिमेशन लगा हुआ है जिससे कि ये ब्लिंक कर रहा है, और टेक्स्ट पे आप एनिमेशन देख सकते हैं जिससे कि ये लिख रहा है। इसी को हमें बनाना है। इसकी क्लियरिटी तो आप देख ही रहे हैं। इसके बाद हम फाइल की साइज़ आपको दिखा देते हैं कि इसका साइज़ क्या है। तो यहाँ पे साइज़ आप देख सकते हैं कि 4.8 MB है केवल, जिसे हम किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर सकते हैं और ये बिल्कुल स्मूथ चलेगा। तो चलिए हम इसकी Editing पार्ट पे देखते हैं कि कैसे इसको बनाना है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें अपना प्रोजेक्ट का रेशियो चेंज कर लेना है। तो रेशियो चेंज करने के लिए हमें जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद चेंज प्रोजेक्ट एस्पेक्ट रेशियो, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं कि सिक्सटीन बाई नाइन वाइड स्क्रीन का रेशियो है। ध्यान दें, अगर आप कोई भी वर्जन Filmora का यूज़ करते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सेटिंग सभी सेम रहेंगी। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वन बाई वन इंस्टाग्राम लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे वन बाई वन का रेशियो हो चुका है, रेजोल्यूशन ten eighty into ten eighty है। इसके बाद फ्रेम रेट आप देख रहे हैं 25 है बाय डिफ़ॉल्ट, तो इसको हमें इसी पे रहने देना है क्योंकि इससे हमारा वीडियो, अ, जो GIF image होगा वो बिल्कुल स्मूथ चलेगा। तो इसके बाद हमें ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे जाना है, हमें ज़रूरत की सभी फाइलें इंपोर्ट करनी है। अगर आप बेसिक से सीखना चाहते हैं Filmora तो आप पहले Part-3 तक ज़रूर देख लें, उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं। तो उसके बाद हमें यहाँ पे क्लिक करना है, ज़रूरत की सभी फाइलें यहाँ पे हमें ले लेनी है। ये है, ये है, इसके बाद यहाँ पे मेरा फ़ोटो है, तो इसे मैं ओके कर लेता हूँ। ये देखिए सभी हो चुका है। इसके बाद मैं इसको जो लिया हूँ ये मेरा बैकग्राउंड में रहेगा। तो बैकग्राउंड में करने के लिए इसे मैं, अ, ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है यहाँ पे। इसको मैं नॉर्मल कर लूँगा। तो ये करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये 5 सेकेंड का है, बाय डिफ़ॉल्ट ये 5 सेकेंड लिया है और मैं 5 सेकेंड का ही GIF हमें बनाना है। इससे आप ज़्यादा ना बनाएं क्योंकि इससे ज़्यादा बनाते हैं तो फाइल काफ़ी लंबी हो जाएगी, उसके बाद आपको प्रॉब्लम होगी। तो आप केवल 5 सेकेंड में ही अपना GIF बनाएं। इसके बाद हम मैं क्या करूँगा कि ये देख रहे हैं कि ये वन बाई वन का रेशियो में है, लेकिन यहाँ पे ब्लैक आ रहा है, फ़ोटो मेरा इतना ही है बैकग्राउंड का। तो इसको सही करने के लिए हमें यहाँ पे जाना है, फ़ोटो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे, अ, क्रॉप पे जाना है। क्रॉप पे करने के बाद देख रहे हैं कि ये बाय डिफ़ॉल्ट जो इसका ओरिजिनल रेशियो है इमेज का वो ले रहा है। तो यहाँ पे ओरिजिनल रेशियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके वन बाई वन कर देना है। यहाँ पे करने के बाद आप देख रहे हैं कि ये इतना ले रहा है, तो आप देख सकते हैं कि ये फुल स्क्रीन हो गया। अब इसके बाद मैं जाता हूँ, फ़ोटो अपना ड्रैग करता हूँ, तो ये भी मुझे 5 हो गया, पूरे 5 सेकेंड में ये मेरा फ़ोटो चलेगा। फिर इसके बाद मैं फ़ोटो के एडजस्ट कर लूँगा थोड़ा।
ये इतना है, इसको मैं छोटा बना लेता हूँ। ये करने के बाद अब मुझे क्या करना है कि फ़ोटो में एनिमेशन लाना है। तो एनिमेशन लाने के लिए मुझे फ़ोटो पे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं मोशन। मोशन पे क्लिक करने के बाद जो मैं यहाँ पे एनिमेशन लाया हूँ जिससे कि ये फ़ोटो आ रहा है फिर चला जा रहा है, तो ये एनिमेशन आपको मिलेगा यहाँ पे, यही एक एनिमेशन है। तो आप देख सकते हैं इसमें मैं डबल क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये फ़ोटो आ रहा है, फिर उसके बाद चला जा रहा है। तो उसके बाद ओके पे क्लिक कर लेना है। अब इसके बाद मैं प्ले करता हूँ, आप वीडियो में देख रहे हैं कि ये फ़ोटो आया, फिर उसके बाद चला गया। अब इसके बाद मुझे एक टेक्स्ट ऐड करना है। यहाँ पे जो लिखा हुआ था कि made make G I F image by Filmora. तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट को ऐड करने के लिए यहाँ पे टाइटल्स पे जाता हूँ। टाइटल पे क्लिक करने के बाद मैं बाय डिफ़ॉल्ट जो इसका रहता है, ये देखिए यहाँ पे डिफ़ॉल्ट टाइटल है, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा, सॉरी इसको मैं ड्रैग करूँगा, इसके बाद यहाँ पे ड्रॉप कर दूँगा। तो ये मैं फ़ोटो जब आ जाता है उसके बाद मुझे इसको लेकर आना है। तो अब मैं प्ले करूँगा, देखिए ये इसको एडजस्ट करूँगा। तो यहाँ पे टाइटल्स को मैं ऊपर कर लूँगा। फिर ये करने के बाद अब इसको हम चेंज करेंगे टाइटल को। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे टाइटल पे। उसके बाद मुझे चले जाना है कि एडवांस पे। एडवांस पे जाने के बाद अब यहाँ पे आप इसका जो फॉन्ट फैमिली है आप कोई भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जाने के बाद आप देखिए यहाँ पे इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं चेंज कर कर लेता हूँ, टेक्स्ट को लिख लेता हूँ। सो, ये मैंने लिख लिया। और GIF का मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे GIF का केवल कलर चेंज करने के लिए मुझे यहाँ पे GIF को सेलेक्ट करना है। तो ये देखिए मैंने सेलेक्ट कर रखा है। इसके बाद कलर पे जाना है। कलर पे करने के बाद यहाँ पे हम कोई भी कलर इसे दे सकते हैं। सो ये हो चुका है। अब इसके बाद मैं देखता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेक GIF इमेज, ये कलर GIF का चेंज हो चुका है। इसे मैं थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा, एडजस्ट कर लूँगा। तो ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से कर लेंगे। इसके बाद हमें जाना है कि ये अभी हम प्ले करते हैं तो आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल लिखा हुआ आ रहा है। अब इस पर मैं एनिमेशन दूंगा कि ये आ, लिखे यहाँ पे। तो यहाँ पे एनिमेशन पे जाना है। एनिमेशन पे जाने के बाद देखिए ये टाइपराइटर का जो एनिमेशन है इसको मुझे क्लिक करना है। तो इसे मैं डबल क्लिक कर लेता हूँ। तो आप देख रहे हैं कि ये लिखने वाला आ गया। इसके बाद सारी चीज़ें हो चुकी हैं। इसके बाद मैं करता हूँ ओके पे क्लिक। ओके पे क्लिक करने के बाद अब इसको भी ओके कर लेना है। अब इसके बाद मैं वीडियो को प्ले करता हूँ, आप देखेंगे ये देखिए ऐसे लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे ये पूरा लिख रहा है। अब इसके बाद में यहाँ पे ये जैसे ही लिख कर ख़त्म होता है, यहाँ पे मुझे Filmora का जो आइकन है उसको यहाँ पे डालना है, जिससे कि वो इसके बाद वो आने लगे। तो यहाँ पे Filmora को क्लिक करना है। पहले देखते हैं कि ये कहाँ से लिख के ख़त्म करता है। यहाँ पे जैसे ही बाई पे क्लिक करता है यहाँ पे Filmora आना चाहिए। तो यहाँ पे मैं Filmora को सेलेक्ट करूँगा, ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा, इसको मैं एडजस्ट कर लूँगा कि ये फाइव सेकेंड में ही रहे। फिर मैं फिल्म ये जो आइकन है इसको मैं एडजस्ट करूँगा, छोटा बनाऊँगा, ये यहाँ पे है ये लग रहा है। फिर इसके बाद मुझे इनमें एनिमेशन देना है, ये बूम का जो आता है ब्लिंक करते हुए। तो यहाँ पे चले जाना है, बूम पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं कि ये हो चुका है, ओके पे क्लिक कर लेना है। अब इसके बाद मैं प्ले करता हूँ, आप देख रहे हैं कि ये यहाँ तक हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे भी अगर आप टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, जैसे मैंने किया हुआ है इंट्रो वीडियो में जो मैंने बताया है। तो मैं इसको यहीं पे स्किप करता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा अगर मैं इसको भी बनाने लगा तो। तो इसके बाद हमें क्या करना है कि ये तो आपको बना लेना है जो जो करना है। इसके बाद चले जाना है एक्सपोर्ट पे। एक्सपोर्ट पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या ध्यान देना है कि यहाँ पे ये अपना जो फाइल का नेम होगा वो कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं my video रहने देता हूँ। इसके बाद ये सब हो गया। इन सभी चीज़ों को सेटिंग हमने पहले से ही बना रखा है। इसके बाद हमें जाना है, इसको GIF पे कर लेना है। GIF पे करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट कर देना है। तो अब यहाँ पे आप देखिए एक्सपोर्ट हो रहा है, ये थोड़ा स्लो हो रहा है। यहाँ पे मैं वीडियो को स्किप करूँगा। तो यहाँ पे हमारा GIF एक्सपोर्ट हो चुका है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका साइज़, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इसका साइज़ 19.2 MB है, जो कि काफ़ी बड़ा हो चुका है। अगर हम YouTube Community Tab की बात करें तो यहाँ पे हम केवल 16 MB तक का ही GIF image upload कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है कि इसके साइज़ को Compress करना है बिना इसके क्वालिटी को लूज़ किए हुए। तो इसके लिए हमें इस वेबसाइट पर चले जाना है। तो इस वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप डायरेक्ट यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ पे चले जा सकते हैं या फिर आप इस वेबसाइट पर आने के बाद ऑप्टिमाइज़ पे चले जा सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको अपना GIF image upload करना है। तो यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए यही हमने बनाया है, यहाँ पे इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप ध्यान दें कि ये फिफ्टी एम बी तक का ये फाइल अपलोड कर सकता है, मैक्सिमम फाइल साइज़ है ये फिफ्टी एम बी। तो अगर आप कोई हैवी GIF बनाते हैं जिसमें आप कोई वीडियो यूज़ किए हैं तो वो लगभग फाइव एम बी के नीचे ही रहे अगर आप उसको एक्सपोर्ट करने के बाद आप देखते हैं तो। नहीं तो अगर ये फाइव फिफ्टी एम बी के बाद ज़्यादा होगा तो आपको प्रॉब्लम कर सकता है। तो यहाँ पे हमें अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड करने के बाद यहाँ पे ये टाइम लेगा क्योंकि यहाँ पे ये ट्वेंटी एम बी तक का है तो यहाँ पे ट्वेंटी एम बी अपलोड होगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो GIF है वो अपलोड हो चुका है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये बिल्कुल स्मूथ चल रहा है। यहाँ पे इसका डिटेल दिया हुआ है कि आप देख सकते हैं nineteen point two seven M B का ये है और यहाँ पे विड्थ और हाइट टेन एट्टी टेन एट्टी है। इसके बाद फ्रेम्स इसका जो है वन टू फाइव है। यहाँ पे अब हमें क्या करना है कि देखिए लॉजी GIF है, यहाँ पे आप और भी सेटिंग्स दी हुई हैं जिससे आप और भी डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल हमको देखिए जाना है कि लॉजी GIF कंप्रेशन, यहाँ पे हमको लॉजी GIF ही करना है, Compress करना है हम हमें।
तो यहाँ पे करने के बाद आप देख रहे हैं कि 35 बाई डिफ़ॉल्ट है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि 30 is a very light compression and 200 is a heavy. तो अगर हम बहुत ही बड़ा फाइल है, अगर 50 एम बी तक का है तो हमें यहाँ पे बिल्कुल हाई पे जाना है। तो यहाँ पे मैं 20 एम बी है तो मैं इसको कर लेता हूँ 92 पे। 92 में इसे Compress करूँगा। अब यहाँ पे करते हैं ऑप्टिमाइज GIF. इस पर क्लिक करने के बाद ये थोड़ी देर तक लोडिंग होगा इसका, आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये Compress कर चुका है, यहाँ पे दे दिया है ऑप्टिमाइज इमेज। यहाँ पे देख रहे हैं कि क्वालिटी बिल्कुल सेम है और यहाँ पे देख रहे हैं कि फ़ाइल का साइज़ है 5.35 MB में आ चुका है। तो अगर हम इसे और भी Compress करना है, क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इसका फ्रेम जो है जो 125 था, यहाँ पे 104 पे कर चुका है, तो इसको फ्रेम को ये घटाया हुआ है बस। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो कंप्रेशन लेवल है उसको और हम इंक्रीज़ करते हैं। तो ये देखिए कि 169 पे है। अब इसके बाद हम इस पर ऑप्टिमाइज़ फिर से करेंगे इसको, तो देखिए ये फिर से ऑप्टिमाइज़ कर चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका फ़ाइल का साइज़ इस बार है 4.79 MB का। तो अब ये बिलो 5 MB आ चुका है। इसके बाद अब अब क्लियरिटी देख सकते हैं कि बिल्कुल वैसे ही क्लियर है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि जितना भी आप Compress करना चाहते हैं करने के बाद आपको यहाँ पे सेव पर क्लिक करना है। सेव पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका GIF download हो जाएगा, 4.8 आप देख रहे हैं। फिर इसके बाद हम इसको ओपन करते हैं तो आप देख रहे हैं कि बिल्कुल क्लियर ढंग से ये चल रहा है, जैसा कि क्लियरिटी है। और फाइल के साइज़ अगर हम देखें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 4.8 MB है। सो दोस्तों उम्मीद है आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी। अगर आपको नहीं समझ आया तो वीडियो को फिर से बैक करके आप ज़रूर देख लीजिएगा।
सो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.